हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आपरादिक सोच वाला आदमी ही सोच सकता है इस केस में लड़की के साथ यही हुआ जिन्दाद अपनाई गई इस लड़की का रास जब एक एक कर कप्र से बाहर आना शुरू हुआ तो पूर एक महीने तक ये मीडिया में सुख्यां नहीं अचे इस लेखेर आपरादिक सर्फितें का ये जल्दी कंड़ी नहीं डी टांकर आंकर आठो दोष ये अश्यों जल्दी बाला कि अन्य वा रही हुआ पसो गया आरी हो जिलो डिलो फिर लो और फिर से तखर आगा गाए ग। गुंजन बापा का मजाग को ड़ाते है तो वी कंदी बाथा आती मजाग कुझा घwnारा थे दो सब्सक्राद कर दो दो ठीक प्रांगे करें जेलो जलने आगे लिए लोग शुलना आगे से और चलना जलती सेव थे पट् तो आवा आटीज टेया। हमने नहीं तुम ने, मैंने तु सिरुब उसका टिफिन डैडिया Quindi तुम्हें आप मुझेना मेरी किस्मत पर ही यकीन हो गया कि मेरी किस्मत इतनी भी बुरी Нहीं है मतलब क्या है कुश्मत पयारा? में इतना टाइम लगता है तो छोटे बच्चे को सम्भालने वे तो जानाफ़त में आ जाती हो जाती हो पाप होते हुए भी मैंने उसे आठ साल तक अखेले संभाला है घर का काम बाहर का काम सब अकेले किया अच्छा सुनो ना गुंजन जब स्कूल से वापस आएगी तो अच्छा मैं भी लेट हो री में चलती हुए जालो मैं चाती हुए ना उन चालो मैं जाती हो आप है तो समद के जाना है हां अलो मेडम आप इसे यूज करके देखें, जहां आपको सबजी काटने में एक घंडा चाता ना, इससे आप सिरफ पांच मिनिट में सबजी कट कर पाओगे, और फिर बाद में कहोगे कि काशी प्रोडक्ट आपके पास पहले भी होता वहिनी, मनीश भाओ घर पे हैं, कोड़ रुपा, तू, तू अब क्या लेन आई है यहाँ पे, भाओ, आपने अपने वकील से बात की, पेरे हिस्से के लिए, जाना भाई, क्यो परेशन कर रहे हैं मुझे, बार बार हिस्सा मांगने आ जाती है, और वैसे भी तुझे हिस्से क अच्छी कासी नोकरी कर रही है, दूसरी शादी की है, अब क्या लिए तुझे, मैं आपसे अपना हिस्सा मांग रही हूँ, कोई भीक नहीं मांग रही हूँ, एक अप्रबस, कुछ हिस्सा भीसा नहीं मिलेगा तुझे, कईड़ा ना, तो बार यहाँ दिखे भी न, जान स आगे मेरे बच्ची, हाँ, वो जो किचन वाला नाइफ है ना, उसका स्टॉक डबल कर दो, उसके डिमांड फिलहाल जादा है, ठीके मुझे जल्दी बताओ, ओके, मुझे जल्दी बताओ, औरे, आगे मेरे गुंजन, आज तेरे लिग सप्राइज है, आज तेरे लिग सप अज है, बहुत नहीं है, बहुत तष्ट्याग अज हो में होगा, यहा, नहीं मासर, अभी ओमक में, पहले हम लूडू के गेंगें, जिस में आप हरोगे, फिर मैं ओमक करोगे, अच्छा, तू मुझे हराएगी, हाँ, एँ, ओन, टू, थी, फूर, मैं चीज कर, मैं जीद क बस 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 अब बहुत हो गया खेलना ये लो दूद खतम करो गुंजन बिटा एक बाद बता अपने नए पापा के घर जाके मोशी और राजी को भूल जाती है यह हमारी आद आती भी है नाई बहुत आद आती है अपकी गुंजन एक बाद सची सची बता तेरी आई तेरे पापा के साथ खुश है ना बहुत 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 खुश है अरे बापीचान सलमालीकम आप तब के नहीं भी गाम है ना आप तब नहीं आपको कोई गलत फामी हुई है ओ माप कीजीगा खुदा आपिस नहया बकरा पसा लिया ज़ोबान समभाल के बाद कर क्या नहीं भाद कर अ YES मैं आमार्टी है, इसलिए डिवोर्स दिया, क्यों जे तुझे डिवोर्स मैंने इसलिए दिया, क्योंकि तेरी रोज रोज की मार से न मैं परेशान हो चुकी थी, सब कुछ अकेले संभालती थी मैं, और मुझे पता है, अगर मैं पुलिस के पास नहीं जाती न, तो तो मुझ तो देना मर्द, तेरा यार उससे पैसे ले क्या मेरे लिए और तो छोड़ूँगा नहीं तुझे तुने अपनी लुखागिरी नहीं छोड़ी न, तो इतने में खुश नहीं है कि तुने मेरे जिद्दीवी बर बाद तरने एंगे तुने दिया है, बहुत जबान चलने ल पकड़ि scorpion, में अजया को पकड़ा है ऐ ह्चा तु ठक गई होगी न, जा थोड़ी देर आराम कर ले मैं में तरी और ये चाय बनाती हूँ तो मिस्स अर्चून कैसी चलरिये तेरी शादेश empowered by मैं अधिक से अगर मुझे अर्चून मिलते था खblis लग किया काट के रखनों कासल नहीं अब वो मुझे परशान नहीं करता है चलो अच्छा फाइनली तुझे वो सब मिल रहा है जब तो डिजार करती है सच्छ में तेरा सब कुछ अच्छा चल रहा है यह देखे मुझे बहुत खुशी हो रही है बहुत जल्दी काजल की भी शादी तै हो रही है ठीक है बहुत सारे रिस्ते आरे इसके लिए हरे पराई मैं शादी सिर्फ उसी से करूं कि जो घर जमाई बनने को तईयार हो जाए देख तुझे छोड़के मैं कहीं भी नहीं जाने वाले है समझ ले तुक वेड़ी है अधिया कुछ भी बोलते रहते हैं हां ओडर का ना अरे मुझे याद है याद है आई आई आपको पता है आज मैं लुड़ो खेलते हैं मैं माउशी को दो दो बर हराई अब तुमने पूरा दिन ना बहुत मस्ती गर ली लेकिन आपको में हॉमवर कंप्लीट करना पड़ेगा ठीके नहीं आई आई माभी हॉमवग ने कर रही गुंजन मैंने कहा ना मैं त पुदा आफिस यह हमारे महले के लोग थे ऐसी बातचीत करने के लिए चलाया थे और मैटा काजल मौसी के मज़ा आया हां हमने दो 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 खेला और मैंनोने हराया भी अबता है गुंजिन, क्या हुआ? तो रो क्यों रही है? मैं कब से दर्वासा तोगलू? अज़ी का है? अले बेटा, आज ही मंदिर गई हुए, असलिए दर्वासा ने खोल दी तुझे क्या हुआ तो क्यों रही है इतना? अर्जिन बापा आई को गब से मार रहे है और दमगी भी दी है कि वो मेरी आई को मार दाले गए और चाकू भी दिखाया हुआ उन्होंने अज़ीन, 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 शालत हो ज़ीन, आप इसको संभालो, मैं ज़रा देख कर आती हूँ क्या हुआ है निदी का है? गर पे नहीं है, कहां गई है नहीं पता है पता नहीं मतलब जगडा किया था ला तोने उसके साथ? चाको दिखाया था धंकी दी थी, असे धंकी दी थी है सच में ज़ीन से मारा ला कहा है निदी सच बोल दे समझ भी आर, क्या बोले जा रही है तो? वो खुद से कहीं गई है, मुझ नहीं पता कहां गई है कहां चली गई है, कैसे चली गई है? हमारे भी ढगडा हुआ, उसे बैक पैक गिया और चली गई देख मैं यह मान सत्ते हों कि वा तुझे छोड़ के चली गई स theoremानबान के पर यहनी मान सत्ती कि वा गुंजं को भी छोड़ के चली गई फोण सेच ख फोग है उसका, चली तो, बथा आखा जोटी दें, आजी देखती हम अंवाट निदी निदी निदी, निदी निदी कहां है निदी क्या किया तुने उसके साथ काचछश बता रिया गगर तुम उसके साथ कुछ की एह अ मैं ते जिस जिन्दानी चोड़ूगी तुन्सथोन नहीं चोड़ूगी मैं तुझे जट, पागल है तू, अपने यह पागल बनने कहीं और जा कि दिखाए कर इसका फोन बंद क्यों आ रहा है हलो Manish, Manish, Nidhi तुम्हारे यहां आई हुए क्या? एक आजल निधी के लाइफ में जो होता है ना मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है, समझी ना? और दुबारा मुझे फोन मत करना, फोन रख ये, गायब वायब नहीं हुई है, छुपके बैटी है मुझे आज़ा, अली मनी नहीं देने ना इसके वज़े से और इस नाटक में तू भी सामिले उसके साथ अरे तुम दोनों कमीनी हो, कमीनी, समझी क्या? साले, जुबान पे लगाम दे और संभाल के बात कर वणना बहीं आके धोँगी तुझे आज़ा, आज़ा, इधर आज़ा इधर आज़ा, इधर आज़ा सुबे से तुने कुछ भी नहीं खाया है कुचल, खाना खाले बेटा, क्या हुआ? माउशी, आज़ुन पापा को फिर से बूचो ना याई का है, उनका गुस्टा कम हो जाते है तो वो थीक हो जाते है अब उनसे पूचो नाई का है पेटा, मैं तरी आज़ुन पापा को काफी बार पूच चुकी हूँ उनको नहीं पता तेरी मम्मे घान पर तो घबरा मता, तेरी मौशी तेरी मम्मे को ढूण के लेकर आएगी एक मिनिट, एक मिनिट, पहले मुझे समझने दीजी निधी के हजबन और उसके फैमिली ने उसके मिसिंग कम्पलेंट अभी तक नहीं लिखवाई पर आप उसकी दोस्त कम्पलेंट लिखाने आई है सर निधी का पती पिछले एक महिने से जब से निधी को उसका सच पता चला है, मारपीट कर रहा है, जगडा कर रहा है सर एक दिन तो हदी हो गई सर मुझे स्पेशल ड्यूटी पर जाना है सॉरी और मैं आपका केस समझ गया आपकी दोस्त गुष्टे में कई चली गई है गुष्टा शान्त होगा आज आएगे आप घर पे वेख जिए सर अपनी की बात नहीं समझ रहे सर निधी गायब हो गई है उसका फोन नहीं लग रहा है मैं उससे कॉंटाइब सर हाँ आपको उस्तर भी पुलीश प्रशाशन हाँ हाँ पुलीश प्रशाशन हाँ हाँ मेरी दोस्त निधी को गायब हुए अज पूरे 20 दिन हो गए है और मैं पुलीस टेशन के चकर काट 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 कर ठक चुकी हूं लेकिन पीएस आई बापट मेरी कंप्लेन तक नहीं लिए वो मुझे बोड़ रहें कि आपकी दोस्ते में कहीं चली गई निदी को तलाशने के लिए काजल ने इतना शोर मचाया कि मीडिया के जरी प्रशासन पर दबाओ आए बात एस एस पी तक पहुंचे सरकिल आफिस को मामले में दखल देने के आदेश तेने पड़े एस्पेशल जांच टीम गई और आखिर कारे एक महीने बाद काजल तक मदद पहुंचे सर निधी नौकरी ढूनते हुए आई थी मेरे पास उसके साथ उसकी आच साल की छोटी बच्ची भी थी रहने के लिए कोई जगे नहीं थी तो मैंने उसे अपने घर पे रेंट पे रख लिया था और मेरा किचन उडिलिटीज का बिजनेस है तो मैंने सील्स गर्ल की जॉब भी दी उसे पर सर कुछ समय के बाद निधी फैमली जैसी बन गई थी मैंने उसे रेंट लेना बंद कर दिया हम बहुत क्लोज हो गये थे और उसके कुछ दिनों बाद वो अर्जुन दिसाई से मिली सोशल मेडिया पर वो लोग बाहर ही मिलने लगे एक दूसरे को पसंद कर लग गये थे तो उन्होंने नवेंबर में शादी कर लें सर शादी के बार निधी और गुंजन उसकी बच्ची दोनों अर्जुन की घर पे रहने लगे वहीं पे शेफ्ट हो गए थे जहां वो अकेला रहता था शुरुआत में सब कुछ बिलकुल सही चल रहा था जैनवरी सेकिंड वीक के बाद यह सारा का सारा प्रॉब्रम शुरू हो गया से सलाम बावीजान बावीजान मैं आफताब भाईजान का कब से फोन ट्राइ कर रहा हूं लिगन मुझन स्वीच ओफार है आप उनसे कह देंगे कि मुझे फोन कर लें तेखे आपको कोई गलत फैमी आप तब भाईजान नहीं हमें घर पे बुलाया था जुम्मी के नमाज अता करने के लिए आपने क्या नाम बताया वो अर्जुन अर्जुन भाई ने सर निथी बहुत परिशान थी जब उसने मुझे यह सब बताया मैंने उसे यही कहा कि शायद कोई गलत फैमी हुई होगी ऐसे परिशान होने से अच्छा है कि हम धंग से पता लगाएं किया यहां जुद रही हो वो गैस अजिंसी वले तुम्हारा आइडी प्रूफ मांग रही थे तुभाइए दूंड रही थी मैं कबाद में रख रहा है ना तुम्हारा अच्छुन अच्छोन अप्दाब है इस वारा नाम अर्चने अपताव है? जी सर्व, मेरा असली नाम अपताव अन्सारी है. तो यह सच है कि तुमने निदी से जुट बोला थे? तुम्हारे असली है छुपा कर तुमने उसके साथ शादी कही थी? जी सर्व, मैं निदी से बहुत प्यार करता था, उसे शादी करना चाहता था। तो निदी को तुम्हारे जब असलीयत पदा चली क्या हुआ? सर्व, वो बहुत गुस्ता थी और मैंने उससे अपनी मजबूरी समझाने की कोशिश की. निदी, प्लीज मेरी बात तो सोनो निदी. जो आफ मुझे तुम, दफ्लत करते हुआ तुमसे, जो यहां से. और मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ निदी. निदी, मैंने ये सब तुम्हें दोका देने के लिए नहीं किया है. प्लीज मैंने अपने प्यार को पाने के लिए किया है, निदी. जानता हूँ कि अगर मैं अपनी असली पहचान के साथ तुमहारे सामने आता, तुम मुझे कभी एक से P eupt नहीं करती है. निथी, जिस दिन मेरी तुम्हारे साथ शादी हुई थे रहा, वो दिन मेरी जिन्दगी का सबसे एहम और सबसे खुशी का दिन था पहले मुझे भी यही लगता था, लेकिन अब लगता है कि वो दिन मेरी जिन्दगी का सबसु मनुहूस दिन था तुमने मुझसे नहीं मेरे नाम से प्यार किया था निधी मैंने कभी तुम्हें ये गुंजन को कोई तकलीफ दी है क्या मेरे नाम में मेरी पहचान में मेरे सारी अच्छाइए को खत्म कर दिया निधी तुम्हारा पता नहीं है, लेकिन मेरे लिए मेरा प्यार यानि कि तुम मेरी जिन्दगी में सबसे एहम हो, पर हमेशा रहोगी, निधी मैं तुम्हारे बिना जिन्दा नहीं रह सकता हूँ अर्जुन ने पूरी तरह निधी को अपनी बातों में फसा लिया था, और वो मुझे यही समझा रही थी, कि अर्जुन सही था ठंडे दिमाग से सोचा तो समझ में आया, कि अर्जुन सही कह रहा था, मेरे बुरे वक्त में मेरे सगे भाई ने मुझे सहरा तक नहीं दिया, पुझ जैसी डिवोर्सी लड़की, जिसके आठ साल की बेटी है, अर्जुन ने हम दोनों को असेप्ट किया, डेर सारे खुश तो मुझे चहें थी ना, फिर क्या फरक पढ़ता है कि उसका नाम अर्जुन है या फिर अपताब, फरक पढ़ता है बेटा, अरे मामा जी आप, आप कब आए, तभी, जब तुम उसे अपना दुख बता रही थी, देखो निदी बेटा, तुमें उस लड़के के खिलाफ च ये निदी की परसनल लाइफ है, इसको अपना पॉलिटिकल एजेंडा मत बनाई या, अब उसे गलती हुई थी, उसने माफी भी मांग लिए, मान रहा है तो, गलती नहीं, शडियंत्र रच रहा है वो लड़का, जिसका सम्मन्दी चुट की बुनियाद पे हो, उस पर कैसे ये मामा जी को होने है, सर ये मेरी आई के बड़े भाई है, ये आई के बाई को ये मामा कहते है, कोई खास अदमी है, सर रामचंद्रदेश पांडे, ये हिंदू सहायता संग के अक्टिव मेंबर है, सर इनका नेशन वाइज ना कुछ प्रोब्लम चलगा था, तो इसके ये में दोस्तारे, बड़न बनाओं फिलिशा, तुम्हें पता है अना, प्योर बचिटेरियन हूँ, मैं नहीं बना सकती हूँ सब, देख नो कैसे नहीं बना सकती हूँ सब, चोड़ो मुझे तुम्हारा शोहर हूँ, नमास पढ़ना फर्दा तुम्हारा, रगो, ये ये गुंजन, कल से काजी जी आएंगे, नमास तिखाएंगे तुम्हे, तुम्हें बनादों के तैयार हो जाना, ठीक है? निधी, रूनो दुना करके कोई फाइदा नहीं है, अभी कि अभी अपना और गुंजन का समान बान, यहाँ पर आजा, लाग मार दे उसका मीने को, पिन नहीं आ सकती काजन, कुझे, कुझे, कुछे कुछ भी करके ना सब कुछ ट्रीक करना पड़ेगा, परना पूरी दु निधी, दुनिया की चक्कर में अपनी जिंदगी बर्बाद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझी तू, लगता उस कमीने को मुझे ही जीक करना पड़ेगा, अपना फ़र्ज, अपनी शरम हया कि पकवास अपने पास रख, निधी और गुंजन को दुखी करना, बंद कर मैं बड़ा तरी पुलिस में कम्प्लेंड करूँगी, बच्चे का निधी, समझाओ, इसने निधी और गुंजन को खून के आंसू रुला के रखा हुआ था, ये रोज उसके सां जगडा करता था, मार्पीट करता था, और वो छोटी सी बच्ची, वो अपनी माँ को बचान सर में यकीम के साथ क्या सक्तियों, इसी आद्मी ने कुछ किया उसके साथ, अगर मैंने बिद्यानी बनाने के लिए बोल दिया, तो क्या गुना कर दिया सार मैंने, और गुंजन को नमाज पढ़ना सिखाना अब चर्मो हया सिखाना व इसलिए है ताकि क्यूचनों को तॉल इसे ने क्या जो किया था? तो तुने उसके साथ कुछ किया होगा चिर्के इसका घर सर्च करो चाहिए गयर धर्म और गयर जाती में शादी से समाज समृद्ध होता है हमारा समविधान भी इसकी इजाज़त देता है पर हमारे समाज में कुछ रूड़ीवादी सोच रखने वाले लोग इसे आज भी करणर कर देते हैं आफ़ताब अंसारी और अर्जुन दिसाही ने अपने उसी प्यार के खातिर उस प्यार को धोका दिया जिससे वो प्यार करता था क्या उसका बताया हुआ कारण सक्स था या फिर उसकी महबत और दीवानगी के पीछे को गहरी साज़िश थी आकिर वो कहा गाइब हो गए उसे किसने गाइब किया या फिर वो खुद हालात की वजह से छुप गई या मामला इससे भी जादा गंभीर है क्या वाकई निदी जिंदा है या फिर उसका कतल हो गया तो हुआ वाक अर्या यह किसका फ тебя का फोशन एपैक स्वान के निधी कीर जागड़ा उड़ा है इसे गिर गया होगा thattha कि अनतों प्रेंटर ने गिराया आजहिfolg जैसा अप समझ रहे है कुछ नी ये में यह त्च किया लह आ हूँ है पहले वह बहुत अच्छे थे वह मुझे और आई से बहुत प्यार करते थे तुछे पता नहीं चला वह अरजुन नहीं आफटाव है इतनी कौन सी गड़ मी थे यह हां तुछे क्या बपास कर रह है बच्चे के सामने कुछ सित्व शरम कर एह शरम बरम मुझको मज़ सिखा तेरे को जहां मुह मारना ना मान मेरी बेटी का धर्म बरश मतर और पैसे चाहिए मुझे आलिमनी के पैसे रेना समझी ना परकाट का लूँगा शायब तुम ही मजा अगा, उसने मुझे डिवोस यह मैंने उसको डिवोस नहीं दिया, तो अल्यूमेनी वही देनी चाहिए ना मुझे, आपका काइदा ही गलत है, निदी के साथ क्या किया, उसका मर्डर किया ना, नास काइटी काने लगाई, आरे नहीं साहब, जब निदी जाया बुई तो मैं साता रमेत आओ अरे इसको बोलो जाके ठेक करें उसको क्या बोल लेको मैं तरह करूँगा नहीं पर साब वो क्या है ना आप मुद्पर्शब करने से अच्छा जो लिदी को मार सकता है उसको पकड़ो ना कौन? अफटाब नहीं नहीं कम पिया करना? काजल काजल? वो उसके खुननस में थी ना मुझे यह नहीं पता चल रहा है कि वो काजल ने उसको आफटाब के साथ शादी कर कैसे करने दिया हुगा? क्यों? एक्सेप क्यों किया? काजल का उसके साथ अफेर है? हाँ वो डग्षे लेस्बियन रिलेशनशिप? जब मेरे घर चोड़के चली गई ना तो वो काजल के साथ रहने ले फिर उसका रिलेशनशिप चालो हो गया तो इसी बात पर मैंने अपने शुरकरवकी लोग उनको का कि मुझे अलिमनिस बढ़ा के चाहिए मैंने उसको फोटोग्राफ भी दिखा है तो बोलता है यह नहीं चलेगा और और सबुच चाहिए यह दिखा आप देखो ना यह देखो यह आतना सर अगर इस बेवडे रवी की बात में थोड़ी भी सच्चा ही है तो पॉसिबल हो सकता है कि काजल नहीं निधी को गयाब किया होगा क्योंकि निधी ने काजल को छोड़कर उस आफता पुर्फ अर्जुन के साथ चादी की थी सर यह निधी की फोटोस मीडिया में वाइरल होने के बाद हर गाव हर शहर के आदमी ने तो इसकी फोटोस देखी होगी लेकिन अब तक हमें कोई इंफोर्मेशन क्यों नहीं मिली यह बेवडा रवी है यह काजल और नीधी के प्रिंट कियोए फोटो ऐसे जेब में लेकर नहीं गुम रहा होगा और उसने में इंटेंशनलियो फोटो दिखा है इसले बहुत डाउट आरा है मुझे इसके उपकर एक काम को रो विद्या काजल के स्टाफ से कूछ ताच करो थोड़ा भी डाउट आया तो काजल को कंफरंट करना होगा Ma'am, में इस बारे में कुछ नहीं पता, हम सिर्फ अपनी नोक्री करना चाहते है देखो मैं सिर्व इतना जानना चाहते हूँ क्या काजल ने कभी तुम दोनों पर ट्राइ किया था मैं एक प्राइ किया था पर मुझे डर था कि अगर मैंने मना किया तो मुझे नौकरी से निकाल देंगी लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और दुबारा कोई ऐसे हरकत भी नहीं की सर मैंने निधी और काजल का शोशल मीडिया अकाउंट चेक किया है सर उन दोनों की पोस्स देखकर लग रहा है कि उस ब्यवडे रवी की बात सच हो सकती है अच्छे परण पापा के साथ शिफ्ट होने से पहले आप लोग काजल मॉसी के साथ रहते तो आप दोनों के कंबरे एक होंगे आप ममी के साथ साथ सोते होंगे नहीं हांटी, कम्रें अलग नहीं थे, शुरू में मैं और आई साथ सोते थे, कुछ दिन बाद मैं और आज जी साथ सोते थे, और आई और माउशी एक साथ सोते थे काई बोली सर वो जो काजल है ना हर दो दिन में आती थी और इतनी चिलंग चली करती थी ना अर जुन को क्या-क्या सुनाती थी और हमेशा यही बोलती थी कि नीदी तु मेरे साथ चल और मेरे घर में रहे काजल तुझे पता है आज मैने मेरी पहली सेल की पुरे 3,000 की है धार के हुआ कि थी भूलने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें किसी के सहारी की जरूरत नहीं है और उसे दिन से हमारा अफैर शिरू हो गया था सर मैंने निदी के साथ कोई जबर्दस्ती नहीं की थी जो हुआ हम दोनों की मर्जी से हुआ और सर मैं तो पहली से ही ऐसी थी पर निदी का ये पहला लेजबिन रिलेशिशिप था उसका तुम्हेर साथ अफैर चल रहा था लेकिन इसके बावजुद भी उसने अरजुन के साथ शादी कर ले थी और ये तुम्हें पसंद ने आया है ना? नहीं सर मतलब हाँ ओविसली मुझे बुरा लगा था और मैं हमेशे से निदी की खुशी चाहती थी सर निदी जब बेर साथ थी तब भी उसने बार-बार एकी बात बोली कि उसे गुंजन के फ्यूचर की टेंशन होती है वो चाहती उसे मा और बाप दोनों का साथ पिले और सर जब अरजुन निदी को मिला तब मैंने खुद उसे अंकरेज किया उस वक्त तो तुमने महान बन के उसका होसला बढ़ाया था तक जब तुमारी बात समझ में आए कि तुम उसके बिना नहीं रह सकती तुम हर दूसरे दिर अरजुन के घर जाती थी उससे जगडा कर दी थी और निदी को तुम ये सला देती थी कि उससे आलग को जाओ नहीं सर मैं अर्जुन से अपने लिए निधी के लिए लड़ा करती थी अर्जुन क्या मैं तो निधी के सगे भाई मनीश से लड़ पड़ी थी जब उसने प्रॉपटी में हिस्सा देने के लिए मना कर दिया था मनीश तो छोड़ो मैंने उस बिपन रावत की बैंड बजा के रखी हुई थी जब से निधी के साथ उसने बत्तमीजी की थी अभी बिपन रावत को है उसने निधी के साथ क्या किया था कस्टमर था सभ एक दिन निधी उसके पास इटेंसल सेल के लिगई थी और उसी दिन ये देखे सब इसमें आपको ज्यादा मेहनत नहीं करने पड़ेगी इसमें सबजिया डाले और इस तरह से गुमा दिशे दो मिनेट में सबजिया कटके रेडी हो जाएंगी एक मिनटे, मैटम ये मेरा डेपार्टमेंट नहीं है मेरी वाइफ का काम है अब उसे क्यों नहीं समझा देती हैं आईए प्लीज अंदर आईए आईए अरे नेशा नेशा हरे आपने दर्वासा क्यो बंद कर दिया विभी गर नहीं मेरी कब रहाँ आए देखे मुझे जाने तिजिए किसी को कुछ पता मीचे लेगा मुझे जाने आए अपने हां काम करने वाली सारी लड़के को हुए कठ्था किया और उसकी घर जा के खड़े हो गए साले, हां, बहुत, बहुत, बहुत शौक है उतार कपड़े, चल उतार, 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 उतार कपड़े, उतार, देख, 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 करवाई थी सर आपके रेकॉर्ड में होगी आप चाहे तो क्रॉस चेक कर सकते हैं सर में निधी से बहुत प्यार करती थी उससे नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच भी नहीं सकती है ठीक अब जा सकती हूँ क्या लगता है दुमें? नाटक कर रहे है सर अब ही को साफ साफ नहीं कह सकते हैं और सकता है कि ये अर्जुन जे खुणनस खाई बैठी है लेकिन सर बाकी एविडेंस को भी एम एकडोन नहीं कह सकते हैं इसने निधी की हर जगे मदद की यब उसके साथ कोई नहीं था ये थी यहां तक इसने निधी की बेटी गुन्यन को भी अपने घर में जगाती है एक काम को रुषिर के ये निधी का भाई मनीश और विपिंद रावत वता करो है ये निधी को गायब हुए अब एक महीने के उपर हो चुका है आपको लगता है उ जिन्दा होगी है मुश्किल है कर दो को सकता है कि जानगुच करो कहीं चुब के बैठी है उसके हमार बार जो डीटेल से उसे नहीं थे तो इस तरह की लड़की नहीं थी तेकन अगर दो चुका है तो उसका मर्दर किस ने और क्यों किया है कि गुंजन बेटा तेरा पैस्टी खाने का मन था ना देख में तेरे ली पैस्टी लेकी आई हो ठीक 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 कर दो अब्सक्ष्टा डोки कि मुझ कि अदो अध्यू आई भुझ आप कि अप्याय... सर, मैंने रिकॉर्ट चेक किया है, सर पता चलाए कि निधी ने विपिन के खिलाफ कंप्लेंड की थी, और साथ फेरवरी को दोनों की कोड में पेशी भी थी, लेकिन ठीक तीन दिन पहले निधी गायब हो गई, सर इस विपिन के पास सॉलिड मोटिव है निधी को गायब करने सर, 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 से लिठीक के साथ क्या-कया बोलता है इस विटी तो भाहिने से माय कए गई थी, सर आब इसानन हूं सर और वह उसे बढ़काती रही, सर, कि मुझे रेले नीचे मिल tha नीचे पहरए तो फासी नहीं चड़ेगा, तो यह सड़ेगा, तो यह सड़ेगा, ज़िता निदी का भाई मनीश को पता चला, सर विद्धिया उसके बारे में इंफोर्मेशन निकाल रही है, निदी और मनीश इतने से थे, तब से जानती हूं दोनों को, कुलकरनी भाव जब अफिस से आते प्रोपर्टी में से वो हिस्सा देगा क्या, वो बिचारी निधी एक दी आई ते अपना हिस्सा मांगने तुबारे आँ दिखी भी न, जान से मार दूंगा, चल निकाल यहांसे मैडम, मैडम क्या हुआ, मैडम क्या हुआ, कहां लेकर जड़े इंको, हिस्सा देलान, तुझे चाहिए, नहीं न, चांत रहे सर, इतने महिंगाए में खुद का खरचा चला बना मुश्किल है, इसलिए तो बच्चे के बारे में सोचा नहीं है अभी तब, ऐसे मैं निधी गुंजन को लेके आ गई, पहले तो उसने अपनी मर्जी से शादी बना ली, फिर बोली, मुझे डिवोस लेना है, खुद का ख गाजल के घर रेंट पे रहने वाली थी, वो रेंट से जाने से पहले मैं खुद जाके उसका भर देख के आया अप, देखा सब ठीक है नहीं है, फिर उसको अलाव किया वहार रहने के लिए, अभी सर आप ही बताओ, इतना सब किया मैंने, फिर भी वो आके मुझसे पुछ साइब, मैं सच वोटरों साब मैंने ऐसे कुछ नहीं किया है, अगर आपको ऐसे लगता है, तो मैं अपना खुद का घर बेच के उसको उसका हिस्सा दे देता हूं साब, भी देगा उसको, उसका हक है उस प्रॉपर्टी पे, कानून पता है के देरे को, माबाप के प अपस आएगी और, अब उसकी बेटी गुंजन, उसको प्रॉपर्टी देने पड़ेगी, क्योंकि वो उसकी वारिस है, समझा, हाँ सर, तुमी मनालता सर, आप जैसे कहोगे, वैसे करूंगा, तो आप मैं जाओं, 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 जाओं कि पुलिस के पास इन में से किसी के खलाफ कोई पोखता सबूत नहीं है, और सबसे बड़ी बात है, कि अभी तक यहीं नहीं पता है, कि निदी जिन्दा भी है, या नहीं शिर्गे, तुम्हें क्या लगता है, इन चार सस्पेक्स में से कौन होगा, चार नहीं पांच, सर, उस पांच वे सस्पेक्स के भी फोटो लगा दीजे बोड के, कोन है पांच वे सस्पेक्ट, जिससे निदी की फोन पर आखरी बार बात हुए, काजल प्रतान है, नहीं सर, मुझे निदी का कोई फोन नहीं आया, अगर आया होता तो मैं तुरांत उसके घर चली जाती ना, उस दिन तो दुपैर को मैं घर पे थी नहीं, सप्लायर के साथ कुछ कमिशन का इश्यू हुआ था, मैं उसे को सॉल्फ करने गई थी, सर, मेरे पास तो मेरा फोन भी नहीं बैटरी डेट थी, तो मैं इसको चार्जर पे रख के घर भी चली गई थी, और सर, जब मैं दुपैर को तीन बचे के आसपास वापिस आई, तो मैंने देखा गुंचन घर के बाहर बैठी रो रही है, यह रहे तुमारे कॉल निदेल्स, उस दिन तुमारे फोन पे निदी क कॉल आया था और तुम दो मिनिट तक बात करे थे उसके साथ, पर सर, मैं जूट नहीं बोल रही हूँ, तो सच बोलो, यह तुमारा यह कहना है, कि तुमारे फोन से किसी और ने बात की थी, सर, यह भी तो हो सकते, क्या, ओ गोड़, ऐसा नहीं हो सकता, कैसा नहीं हो सकता, क कि कि दुमें उट है, नहीं कर सकते नहीं कर देती हूँ, मैं खोद दो गठाग, यह? एक कि अधी कंदा है, अभी कि घच देती हूँ, दोनों का सच्छ में पोलिस को जाओगा जा की बताओंगी अभी के अभी के बी चल्ले उन अवाला, मामें अपना दिया उसे अपना दिया उसे है! फिर निदी को वाए लाला। आपको कही से पता चलाई? निदी के गायब होने के कुछ दिन पहले मामा जी ने अपने प्लॉट का काम शुरू करवाया था मैं और निदी वहाँ पर देखने भी गए थे फिर निदी के गायब होने के कुछ ताइम बाद आई से पता चला कि मामा जी ने प्लॉट का काम बंद करवा दिया है जितना मुझे याद था उन्होंने खुद अपने मूझे बोला था कि शुब मूरत चल रहा है वरना काम छे महिने तक तक तल जाएगा मुझे इस बात पर शक्तो हुआ था पर फिर मैंने ध्यान ने दिया लेकिन आज जब आपने बताया कि निदी न आक्री बार मुझे फोन किया था तब मैंने वही सोचा कि शायद उस फोन पर एक फोन आया और वो किसी ने उठाया कर चाने के बात पता चला मुझे अपनी आई थी इन धोर ने मार दिया मेरी निदी को नीदी और अरजुन का जगड़ा मैंने फोन पर सुन लिया था काजल मैं आप यहां और दे रह सकती नहीं बरदाश कर सकती यह सब कुछ नीदी बेटा मैं काजल नहीं उसके आई बोल रही हूँ काजल बाहर गई अपोन चार जींपे लगा थी लेकिन क्या हो गया बेटा तुम रो क्यो रही हो मैं अब यहां और नहीं रह सकती यह सब नहीं परदाश कर सकती मैं अटिप मैं कुछ दिन के लिए आपके यहां आ सकते हूँ यह भी तो तुम्हारा अपना घर है न तुम यहां आ जाओ लड़ लेकिन बेटा मैं अभी मंदिर जा रही हूँ और वही से रामचंदरभाव के प्लॉट पर जाओगी ठीक है तुम वही आकर घर की चावी मुझसे ले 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 ना ठीक है अटिप मैं आते वहां तुम मुझे छोड़कर कही नहीं जाओगी निदी मैं जाओगी और अभी जाओगी तुम मुझे नहीं रोक सकते हो मैं भी देखता हूँ कैसे जाती है तुम क्या सब्सक्राइब होटा तुम मैं देखता हूँ तुम कैसे जाओगी नहीं जाओगी तुम निदिखा गर हमारे घर से 15 मिनिट की दूरी पर है, मुझे पता था वो तुरेंट आजाएगी, इसलिए मैंने माउ को पहुं किया और उनको तुरेंट प्लॉट पराने के लिए कहा, आगे पिट्या, नमस्त्राइट पिर लस्ते, वो आप मुझे चावी ते दीजे, कुन जन भी आते होगी बस रास्ते में है, हाँ हाँ बढ़ी तीओ, एक बात समझ में नहीं, आपने उसे मारा कियो, ताकि हमारी काजल फिर से उस निधी के चक्कर में ना आए, काजल और निधी की लव स्टोरी हमें बता चल गई थी, बड़ी मुश्किल से काजल एक लड़के के सा सादी करने के लिए तयार हो गई थी, अब निधी के वापस आने के बाद, उस शादी के लिए मना कर दे दी, इसलिए मैंने निधी का चैप्टर ही खतल कर दिया, मुश्के माफ कर दे बेटा, मेरी मजह से, सादी बेटा, मैं तेरी आई को नहीं बचा पाई, पर अब तुम मेरे साथ नहीं रह सकती हूँ, तुम्हें इंके साथ जाना पड़ेगा, मैं चाती हूँ, मेरी गुंजन अच्छी जिन्दगी जिए प्यार और परवरिश, हर परिवार और माबाप की जिम्मेदारी होती है, जिसका ऐसान जताकर, वो आजादी से जीने पर बंदिश लगा देते हैं, और जब भी को इन बंदिशों को तोड़ने की कोशिश करता है, तो यही प्यार करने वाले, उसे सबक सिखाने के लिए किस जब भी असमानता, औरतों पर अत्याचार या भेदभाव की बात करें, तो सबसे पहले खुद को आके, खुद को टटो ले, अगर आप बतलेंगे, तभी समाच बंदेगा। कर दिए असमास है, तो सब्सक्राइब को ट्रॉज़ कि असमाच, ओःओ लिए खुद कर दो के का बात लाग्या।